दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। जिस चीज का आप लोगों को इंतजार था कि यूपीएससी प्रीलिम्स की डेट कब डिसाइड करेगा, तो उसी के बारे में ये इंफॉर्मेशन है। पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर पीडीएफ दिखाता हूँ, फिर आप लोगों को वेबसाइट पर लेकर चलूंगा, वहां पर आप लोगों को दिखाऊंगा कि एग्जैक्टली क्लियर क्या यूपीएससी के द्वारा अपनी वेबसाइट पर अपडेट किया गया है। ये जो PRESS RELEASE किया गया है ये आज यानी कि 4 मई को रिलीज किया गया यूपीएससी के द्वारा, और उसके द्वारा क्लियर शब्दों में बोला गया है कि COVID-19 के चलते हमारी कंट्री में जो lockdown चल रहा है उसके चलते ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि इंटरव्यू और जो एग्जाम है उनको एक तरीके से रिज्यूम किया जाए। यानी कि ये पॉसिबल नहीं है कि इंटरव्यू भी कंडक्ट कराए जाएं और एग्जाम भी कंडक्ट कराए जाएं COVID-19 की सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए। तो इसलिए थर्टी फर्स्ट जो मई को प्रीलिम्स यहां पर होने वाला था उसको अभी डिफर कर दिया गया है। ये तो इन्होंने बता दिया है कि उसको डिफर कर दिया गया है, साफ साफ शब्दों में लिखा है यहां पर। हमारी गवर्नमेंट के द्वारा अब तक बोला गया था, अब यूपीएससी ने भी क्लियर बोल दिया है, ध्यान से देखिएगा। यानी कि 31 मई को अब आप लोगों का प्रीलिम्स नहीं होने वाला है, ये बिल्कुल क्लियर है। तो दूसरा सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है माइंड में कि कब होगा, ये अभी इनके द्वारा डिसाइड नहीं किया गया है। इनके द्वारा बोला गया कि 20 तारीख को यानी कि 20 मई को हम लोग देखेंगे कि हमारी कंट्री में सिचुएशन कैसी है और उसके बाद में फिर हम लोग डिसाइड करेंगे कि आगे सिचुएशन को कैसे लेकर चलना है। यानी कि अभी यह चीजों को एनालाइज कर रहे हैं, वो नहीं वेट एंड वॉच वाली पॉलिसी की पहले थोड़ा देखते हैं फिर इंतजार करते हैं, उसके बाद में फिर हम लोग देखेंगे चीजें कैसे लेकर चलना है। तो 20 तारीख को यहां पर डेट के बारे में सोचेंगे, उसके बारे में कि कैसे आगे लेकर चलना है। और आप लोगों को पता है जब प्रीलिम्स कंडक्ट कराया जाता है तो Indian Forest Service का भी इसी के साथ में कंडक्ट कराया जाता है, फिर मेंस दोनों का अलग अलग होता है, तो उसको भी इसी के साथ में डिफर कर दिया गया है। तो सारी इसके अलावा जो भी अपडेट्स होंगी वो यूपीएससी की वेबसाइट पर आएंगी। बाकी और कई सारे एग्जाम से रिलेटेड भी कुछ इंफॉर्मेशन है, अगर इन एग्जाम्स की भी आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये भी ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले बात करूं तो एनडीए के लिए, जो एनडीए या फिर जो नेवल अकेडमी के लिए एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है उसको भी अभी इसी तरीके से किया गया है, यानी कि अभी उनके बारे में भी कोई नोटिफिकेशन इंफॉर्मेशन नहीं है। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स जिसको सीएपीएफ के लिए आप लोग काफी परेशान थे, उसके बारे में भी अभी कोई ऐसी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कराई है। इनको भी अभी रिमेनिंग जो भी चीजें यहां पर बची हैं, इवन जो पर्सनैलिटी टेस्ट बचे हुए हैं उनको भी जो कैंडिडेट के उनको भी आगे पोस्टपोन किया जा रहा है कि जब भी यहां पर चीजें नॉर्मलाइज होंगी तब देखेंगे। नोटिफिकेशन आना था यहां पर इंडियन इकोनॉमिक सर्विस या फिर इंडियन स्टेटिकल Service Examination का, आप लोगों को याद होगा हमारे फैमिली मेंबर का फिफ्थ रैंक था यहां पर लास्ट ईयर, तो एक fifth rank all India level पर, तो ये समझ सकते हैं आप लोग। तो इसको भी यहां पर पोस्टपोन कर दिया गया है, ठीक है। कब नोटिफिकेशन आएगा? Notification combined medical service examination, इसको भी यहां पर अभी इसको भी यहां पर रोका जा रहा है। और एनडीए के लिए और इसी के साथ में सीएपीएफ के लिए जो भी चीजें इंफॉर्मेशन थी उन सबको अभी यहां पर रोक दिया गया है। इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन क्या है ये थोड़ी ध्यान से सुनिएगा।
जिस भी दिन आप लोगों की डेट डिसाइड हो जाएगी, मान लीजिए आप लोगों का एग्जाम जो है वो एक तारीख को डिसाइड कर दिया जाता है कि आप लोगों का जो एग्जाम है उसकी इंफॉर्मेशन एक तारीख को आप लोगों को मिली, और आपको जिस दिन वो इंफॉर्मेशन मिली है, ठीक है, जिस दिन टेस्ट आप लोगों का होना है उसके बीच में पूरा एक महीने का यानी कि लगभग तीस दिन का टाइम दिया जाएगा। यानी कि जिस दिन भी आप लोगों को यहां पर डेट सुनाई जाएगी उससे पहले आप लोगों को तीस दिन का पूरा टाइम दिया जाएगा ताकि आप लोग अपना माइंड अच्छे से मेकअप कर सकें। अगर किसी को दूर सेंटर भर रखा है किसी ने, उसको दूर जाना है तो उसको जाने के लिए एक महीने का टाइम मोर देन सफिशिएंट है, तो पूरा एक महीने का टाइम आप लोगों को यहां पर दिया जाएगा। तो कोई भी टेंशन लेने की, इरिटेट होने की कोई जरूरत नहीं है। आइए अब एक बार वेबसाइट पर आप लोगों को लेकर चलता हूं। एग्जैक्ट नोटिफिकेशन आप लोग यहां पर देख लीजिए, वेबसाइट पर साफ साफ बोला गया है, यहां पर ये आप लोग देख सकते हैं। ये जो यहाँ पर ये जो लाइन आ रही है ये यहाँ पर इसी के बारे में बताया गया है कि 20 तारीख को यहाँ पर ये डिसाइड करेंगे क्या सिचुएशन चलनी है, ठीक है। सिचुएशन को पहले देखेंगे क्या सही है क्या गलत है। तो यहाँ पर ये यूपीएससी की वेबसाइट है जहां पर क्लियर आप लोगों को ये चीजें दिख रही हैं, ठीक है। ये है यूपीएससी की वेबसाइट, तो वहां पर भी जाकर आप लोग खुद देख सकते हैं जो PRESS RELEASE में इनके द्वारा ये बातें बोली गई हैं। सब चीजों की अपडेट्स अगर आप लोगों को कहीं पर भी लेनी है तो सबसे बेस्ट जो सोर्स होता है वो उस पर्टिकुलर एग्जाम के रिलेटेड जो भी आप लोगों की ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर जाया कीजिए। जैसे एसएससी की वेबसाइट हो गई या फिर यूपीएससी की वेबसाइट हो गई, तो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो तुरंत वहां पर जाइए। तो यहाँ पर एनडीए के बारे में बातें कर रखी है यहाँ पर कि हाँ क्या क्या चीजें होंगी उनको भी देखा जाएगा। डिफर कर दिया गया टिल फर्दर नोटिफिकेशन को, जो भी फर्दर नोटिफिकेशन आएगा तब तक इनको डिफर कर दिया गया है। तो हर एक जो एग्जाम है उसके बारे में सेम बातें यहां पर यूपीएससी के द्वारा बोली गई है। तो अब यहां पर देखिए जो भी आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आप लोगों को और ज्यादा टाइम अब यहां पर मिल चुका है। बीस तारीख को तो ये डिसाइड करेंगे, अगर बीस तारीख को ये डिसाइड कर लेते हैं तो फिर ये समझिए अगर अगली बीस तारीख को आप लोग का एग्जाम होगा तो पूरा एक महीने का टाइम मिलेगा। तो ये समझ के चलिए कि आप लोगों के पास में बहुत अच्छा खासा टाइम है अभी। बाकी सारी चीजें जो है वो टेम्परेरी यहां पर सस्पेंड इनके सस्पेंड इनके द्वारा कर रखी है अभी। अभी कोई भी बाकी इंफॉर्मेशन जो है वो ये अभी देख रहे हैं सिचुएशन कैसी है। तो यानी कि अब आप लोगों के पास में सारी इंफॉर्मेशन सटीक है कि इकतीस मई को प्रीलिम्स नहीं होने वाला है और बाकी जो भी एग्जाम है ये भी आगे इनकी डेट बढ़ रही है, तो इसका मतलब है आगे और आप लोगों को टाइम मिलेगा आराम से। तो जो भी बाकी इसके अलावा इंफॉर्मेशन होगी, जो ये पूरा नोटिफिकेशन है अगर ये भी आप लोग अपने पास में रखना है तो टेलीग्राम पर इसको प्रोवाइड करा दूंगा। इसके अलावा जो द हिंदू न्यूज़पेपर का हमारा डिस्कशन होता है और जो क्वेश्चन वाली वीडियो होती है वो सारी चीजें आप लोग कंटिन्यू रखिए। बाकी जो भी आप लोग की चीजें मैं करा रहा हूं वो कंटिन्यू कराऊंगा ही। इसके अलावा जो आप लोगों को जो एसे देता हूं उसको आप लोग जरूर लिखते रहिए, उसको मत छोड़िएगा, ठीक है, क्योंकि अभी कुछ कंफर्मेशन नहीं है कि कब तक एग्जाम ये कंडक्ट कराने वाले हैं। और जो डेली क्वेश्चन आंसर देता हूं आप लोगों को द हिंदू वाले डिस्कशन की वीडियो के अंदर, वो भी डेली लिखते रहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं। जिससे फेसबुक पर जो ग्रुप है उसमें पचास हजार से ज्यादा बच्चे आज के डेट में कनेक्ट हो चुके हैं, वो डेली आंसर लिख रहे हैं और डेली लगभग वहां पांच सौ से ज्यादा प्रीलिम्स के क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं। तो वे भी आप लोग डेली प्रैक्टिस करते रहिए, यानी कि प्रैक्टिस आप लोगों को नहीं छोड़नी है, वही आप लोगों को फाइनेंस फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचाने वाली है। अगर किसी को उन ग्रुप्स में जुड़ना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी भी चीज का कोई कॉस्ट नहीं है यहाँ पर, आप लोग बस अपनी पढ़ाई कीजिए अच्छे से। सबके लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मेरे साथ में कनेक्ट रहने के लिए सोशल मीडिया हैंडल है सारे, वहां पर भी आप लोग कनेक्ट रह सकते हैं। पर लेकिन एक बात और ध्यान रखिए, यूपीएससी की वेबसाइट पर आप लोग जरूर कनेक्ट रहिए, ठीक है, क्योंकि फर्दर नोटिफिकेशन जो भी होगा वहीं पर ही मिलेगा। और बाकी जो चैनल है वो तो आप लोग यहाँ पर सारी चीजें बताते ही है, बाकी जो भी चीजें होंगी वो मैं आप लोगों को अपडेट करता ही रहूंगा। तो चलिए मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक एंजॉय कीजिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।